दोस्तों Total solution milan में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो सोरो कंपनी का एक Power bank के ऊपर है। तो देखिए दोस्तों, इस Power bank बिल्कुल डेड है। इसका जो पावर स्विच है इसको दबाने से भी ये ऑन नहीं हो रहा है। तो इसको हम पतला कुछ नाइफ से हम इसका ढक्कन को खोल लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाई बाय हम प्रेशर करेंगे बाहर के तरफ अंदर के तरफ, तो ये लॉक खुलता जाएगा। तो कभी-कभी इसमें कुछ अच्छा क्वालिटी का ग्लू के साथ भी जुड़ा रहता है, तब आप उसको थोड़ा सा हीट करिए। हीट करने के बाद आप उसको खोल सकते हैं। तो खोलने के बाद ही हमको पता चलेगा दोस्तों इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो देखिए इसके अंदर बैटरी तो हमको अच्छा लग रहा है, बैटरी का कोई इशू नहीं है। इसमें डिस्प्ले में कोई भी लाइट नहीं आ रहा है। तो देखिए इसका जो सर्किट है दोस्तों, इसको हम चेक करेंगे और इसमें रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। पहले वोल्टेज हम बैटरी का नाप लेते कि कितना वोल्ट हमको बैटरी में मिल रहा है। तो ये देखिए 3.79 वोल्ट मिल रहा है, मतलब हमारा जो वोल्टेज है वो सही है। तो कुछ शॉर्टिंग के कारण जो है दोस्तों ये वोल्टेज आगे नहीं जा रहा है। तो ज़्यादातर क्या होता है इसके अंदर जो दोस्तों छोटा-छोटा कैपेसिटर रहता है दोस्तों, नेगेटिव और पॉजिटिव लाइन के साथ वो शॉर्टिंग हो जाता है, तब जाके ऐसा प्रॉब्लम आता है। और कभी-कभी इसका जो मेन आईसी रहता है दोस्तों, इसमें जो मेन आईसी है दोस्तों MP5016, जो कि 2.7 वोल्ट से लेके 15 वोल्ट तक काम करता है। और इसका एम्पियर दोस्तों 0.7 से लेके 5 एम्पियर तक ये करंट जो है आ, इससे मिल सकता है। और इसके अंदर बहुत सारा सर्किट एक साथ जुड़ा रहता है, जो कि over voltage switch, current limit switch, तो ऐसा भी रहता है। तो हम इसका जो है शॉर्टिंग आप देख रहे हैं तो मल्टीमीटर में इसमें शॉर्टिंग हमको मिल रहा है, चार्जिंग कनेक्टर में, यूएसबी कनेक्टर में, तो हर जगह हमको शॉर्टिंग ही शॉर्टिंग मिल रहा है दोस्तों। तो इसमें बोर्ड में कोई दूसरा पार्ट्स हीट भी नहीं हो रहा है जो कि बैटरी लगाने से। तो इस आईसी ख़राब है दोस्तों, इसके अंदर प्रोटेक्शन है, शॉर्टिंग हो गया लेकिन जो है पूरा बोर्ड को हीट नहीं कर रहा है। तो इस आईसी को हम उठा के एक बार चेक करके देखेंगे, ख़राब होगा तो इसको आप रिप्लेस करेंगे तो पहले जैसा हो जाएगा। और जंपर करके भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसमें आ, लाइट वगैरह जला सकते हो, मोबाइल चार्ज हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है दोस्तों। आ, तो उतना अच्छा परफॉर्मेंस इसमें नहीं मिलेगा आईसी ना लगाने से। तो आईसी इसका लगा लगाना पड़ेगा ही दोस्तों। इसका देखिए जो पॉजिटिव लाइन यूएसबी सॉकेट का और नेगेटिव लाइन तो सीधा इस आईसी में आता है। आईसी के नीचे जो है इसका नेगेटिव वाला कनेक्शन है और इस आईसी का दूसरा जो पिन है दोस्तों अलग-अलग फंक्शन का काम करता है। एक में से फाइव वोल्ट आउट होता है और इसका जो एलईडी का फंक्शन भी होता है, एलईडी जो ग्लो करता है दोस्तों, इसमें ये एलईडी जितना भी है तो उसके लिए भी इसका कनेक्शन दिया गया है। और इसमें ईएन सिग्नल भी आ, आता है दोस्तों, उसके लिए भी इसका कनेक्शन है, एक पिन है। तो हर एक पिन का जानकारी हम देंगे। आ, जो पहले हम इसका क्या करते हैं, यूएसबी सॉकेट का जो नेगेटिव और पॉजिटिव है दोस्तों, उसके साथ आईसी में जो कनेक्शन है दोस्तों, और इसीलिए आईसी जो शॉर्ट हो गया है इसीलिए इसमें ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। तो हम इसको क्या करेंगे, ये देखिए आईसी को हम अच्छे से पेस्ट लगाएंगे और आईसी के अगल-बगल में जो छोटा-छोटा कैपेसिटर रहता है दोस्तों उसमें भी हम थोड़ा-थोड़ा करके पेस्ट लगाएंगे, क्योंकि ज़्यादा हीट के कारण या हवा के कारण छोटा-छोटा जो पार्ट्स रहता है तो वो करके चला जा सकता है दोस्तों। अगर एयर प्रेशर थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए तो हम हॉट एयर गन की मदद से इसको बाहर निकाल लेंगे। तो बोर्ड के निचले हिस्से में देखिए दोस्तों हम एक जो है कॉइन डाल रहे हैं, तो इससे क्या होगा, जो रिफ्लेक्ट हीट होगा दोस्तों वो भी हमको मिलेगा। तो इससे क्या होगा, जल्दी से अच्छे से जो है बोर्ड के दोनों साइड में ही गर्म होगा और हमारा आईसी बहुत ही आसानी से बाहर निकल आएगा, क्योंकि आईसी के निचले हिस्से में इसका ग्राउंड का कनेक्शन है दोस्तों। तो आपको दिखाएंगे नज़दीक से, तब जाके पता चलेगा। तो थोड़ा आईसी को हम ठंडा कर लेते हैं। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। आप लोग टेक्नीशियन हो या नॉन टेक्नीशियन हो, कोई भी हो दोस्तों, आ, हर एक बंदा जो है मेरे वीडियो से लाभ उठा सकते हो दोस्तों। और वीडियो के ऊपर आई बटन में हमारा वीडियो जो है आप क्लिक करके देख सकते हो और एंड स्क्रीन में भी हमारा जो वीडियो वो आप देख सकते हो। तो देखिए अभी जो आईसी हमने उठा लिया है तो इसमें शॉर्टिंग हट गया है दोस्तों।
अब हम इसमें बैटरी लगा सकते हैं और अगर आईसी का पिन से हम यूएसबी सॉकेट का कनेक्शन कर देते तो हमको आउटपुट में 3.7 वोल्ट ही मिलेगा। तो 3.7 वोल्ट से कुछ कुछ फ़ोन तो चार्ज होता है, ज़्यादातर फ़ोन नहीं होता है, तो उसमें अच्छा परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा, लाइट वगैरह जल सकता है। लेकिन आपको यूएसबी का जो पूरा फंक्शन है दोस्तों, उसका लाभ उठाने के लिए इस आईसी को आपको बैठाने पड़ेगा। तो ये आईसी दोस्तों हमने सर्च किया है ऑनलाइन में, तो इसमें सिर्फ अलीबाबा डॉट कॉम में ही मिल रहा है दोस्तों, और बाहर कहीं पे भी ये आईसी नहीं मिल रहा है। और इसका जो है बाहर मार्केट में हम खोज करके देखेंगे, अगर मिलता है तो इसका नेक्स्ट टाइम में हम वीडियो बना देंगे। तो ये देखिए इसका जो जितना भी पिन है दोस्तों, इसका जो राइट साइड में जो है फाइव वोल्ट का कनेक्शन है एक पिन में, और बाकी जो तीन पिन है दोस्तों वो एलईडी का है। तो हम जो है इसको ड्राइंग करके हम दिखा देंगे। तो ये देखिए बैटरी लगाने के बाद भी इसका फंक्शन काम नहीं कर रहा है, लेकिन मैं आप लोगों को सिस्टम दिखा दिया हूँ कैसे आप Power bank को Repair कर सकते हो। और पहले भी मैंने वीडियो इसका डाला था बहुत सारा Power bank का, तो उसमें भी हमने बताया कि हम आपको सिस्टम दिखा देंगे कैसे आप Repair कर सकते हो। बाकी जो है दोस्तों इसका पार्ट्स अवेलेबल नहीं होता है हर टाइम में, तो इसीलिए ये पूरा हम इसको चला के दिखा नहीं पाएंगे। लेकिन इसका अगर हम कनेक्शन करेंगे इस आईसी का, जो कि 5016 है, MP5016, तो आईसी लगाने से पूरा फंक्शन इसका काम करेगा, आप देख सकते हो। नहीं तो इसका जंपर करके इसको ऑन करके हमको दिखाना पड़ेगा। तो पहले और एक वीडियो हमने डाला था, उसमें हमने दिखाया था बिना आईसी का कैसे आप उसको कनेक्शन करके चला सकते हो। तो इसलिए इस वीडियो में हम ऐसा नहीं करेंगे। तो इस जो आईसी है दोस्तों, जो कि MP5016, तो दोस्तों ये जो आईसी है ये करंट लिमिट स्विच के साथ ही आता है और इसका ओवर वोल्टेज का भी इसके अंदर स्विच वगैरह है। तो ये जो कुल मिला के ये जो आईसी है दोस्तों, एक ड्राइवर आईसी भी बोल सकते हो, सब कुछ इसके अंदर इनबिल्ट रहता है। और इस इसमें से हमको 2.7 वोल्ट से लेके 15 वोल्ट तक जो है इससे मिल सकता है। और इसका जो करंट है दोस्तों 0.7 एम्पियर से लेके 5 एम्पियर तक करंट इस आईसी से हमको मिल सकता है। तो इसका जो जितना भी कनेक्शन है, देखिए राइट साइड में जितना भी कनेक्शन है, राइट साइड वाला वीसीसी है, फाइव वोल्ट आपको मिल जाएगा, आ, जो कि आठ नंबर पिन। और दोस्तों सात नंबर, छः नंबर, पाँच नंबर पिन में एलईडी का जो सिग्नल है दोस्तों वो हमको देखने को मिलेगा। और जो चार नंबर पिन है दोस्तों, उसका चार नंबर पिन से हमको जो कि जो स्विच दबाते हैं एलईडी ग्लो होता है दोस्तों, आ, वो की वाला जो फंक्शन है वो मिल जाएगा। और दोस्तों इसका जो फर्स्ट वाला जो पिन है दोस्तों, इससे जो है वोल्टेज आउट होता है। और जो इसका तीन नंबर पिन है दोस्तों, उसमें से सिग्नल हमको मिल जाएगा। तो ये देखिए अब ये पूरा बिल्कुल सही है, इसमें कोई भी शॉर्ट वगैरह नहीं आ रहा है। और आप यूएसबी सॉकेट या दूसरा जो कॉइल है उससे आपका कंटिन्यूटी आप इसका चेक करोगे तो आईसी का एक एक पिन में आपको मिल जाएगा। इसके मिडिल हिस्से में आपको ग्राउंड मिल जाएगा। और जो है इसका एकदम लास्ट वाला पिन जो रहता है दोस्तों, आठ नंबर पिन, जो कि उससे आपको वीसीसी मतलब फाइव वोल्ट मिल जाएगा, जो कि यूएसबी सॉकेट में जाता है। तो ये हम चेक कर रहे हैं जगह जगह में। तो दोस्तों इसका जो आईसी का पिन है, जो बैटरी का पॉजिटिव है दोस्तों, उसके साथ भी कनेक्शन होगा जो कॉइल से आ रहा है। और दोस्तों यूएसबी सॉकेट से भी कनेक्शन मिलेगा। और इस आईसी का जो ए, ए, जो एलईडी वाला कनेक्शन है दोस्तों, जो कि एलईडी ग्लो करता है, सिग्नल देता है कितना हमारा चार्ज है और कितना नहीं है, तो वो भी दोस्तों जो है इस आईसी का एक एक पिन से निकलता है, जो कि इसका पाँच नंबर पिन, छः नंबर पिन, सात नंबर पिन होता है दोस्तों, उससे निकलता है। तो सब कुछ दोस्तों इस आईसी के अंदर रहता है। तो आईसी आप चेंज कर दोगे तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। तो okay, thank you watching my video.